Hello friends, welcome back to SKH classes. Friends, जितने भी स्टूडेंट जो जेएन भर्ती के लिए वेट कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट के लिए ये न्यूज़ है और आप देख सकते हैं क्योंकि काफ़ी टाइम से जेएन की भर्ती नहीं आई है, तो जो स्टूडेंट जेएन भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वो सभी स्टूडेंट वेट कर रहे हैं कि इसकी वैकेंसी आखिर कब तक आ जाएगी ताकि वो अपनी तैयारी जो है वो कंटिन्यू रख सकें। अब देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे आलोक राज जी जो है इन्होंने कमेंट करके बताया है कि जेएन भर्ती कुछ युवा पूछ रहे हैं कि हमने जेएन परीक्षा के लिए विज्ञप्ति क्यों नहीं निकाली। एक्चुअली हम संबंधित विभागों पर निर्भर है, हम अपने आप कोई भी भर्ती या परीक्षा का निर्णय नहीं लेते हैं। कनिष्ठ अभियंता के पदों के लिए तीन विभागों से अर्था प्राप्त नहीं हुई है, इनसे प्राप्त होने पर ही संयुक्त भर्ती की कार्रवाई की जा सकेगी। ठीक है, तो इन्होंने कौन कौन से कितने डिपार्टमेंट की बात की है, इन्होंने कहा है कनिष्ठ अभियंता के पदों के लिए तीन विभागों से, तीन डिपार्टमेंट से आपकी वैकेंसी आने वाली है। अगर अपनी इसमें भी बात करें तो आपकी एक पंचायती राज विभाग के अंदर आने वाली है और एक विद्युत विभाग के अंदर भी आपकी ये वैकेंसी आने वाली है और इस प्रकार से आपकी ये थ्री डिपार्टमेंट में आपकी वैकेंसी आएगी। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट जो जेएन अगर अपनी बात करें यहाँ पे सिविल ब्रांच से संबंधित है या इलेक्ट्रिकल ब्रांच से संबंधित है, कुछ पोस्ट इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स की भी रहेगी, तो वो सभी स्टूडेंट जो वेट कर रही हैं उनको अपनी तैयारी जो है अगर वो कर रही हैं तो उनको तैयारी कंटिन्यू रखनी चाहिए। इसकी वैकेंसी आपकी डेफिनेटली आएगी, अभी थोड़ा इसमें टाइम लगेगा। तो आपको क्या करना है कि अभी से अपनी जो है तैयारी जो है वो शुरू रखनी है। ठीक है, तैयारी को बीच में गैप नहीं देना है क्योंकि एग्ज़ाम आने पर आप जो है उस चीज़ को कंटिन्यू नहीं रख पाते हैं तो उसकी वजह से आपके एग्ज़ाम पे भी इफेक्ट पड़ता है। तो जो चीज़ें हैं आपको सारी कंटिन्यू अपनी तैयारी अच्छे से रखनी है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जितने भी स्टूडेंट जो जेएन भर्ती के लिए वेट कर रहे हैं उनके लिए अच्छी खबर तो ये है कि आपके लिए ये न्यूज़ जो है वो आ चुकी है कि जेएन की जो भर्ती है वो तीन डिपार्टमेंट से जो है अर्चना प्राप्त होने के बाद में आपकी जो संयुक्त भर्ती जो है उसकी कार्रवाई की जा सकेगी। तो यहाँ पे डेफिनेटली ये चीज़ है कि आपकी वैकेंसी आएगी, आपको इसकी तैयारी जो है वो अच्छे से शुरू करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स अगर अपनी बात करें पंचायती राज विभाग के अंदर जो आपकी जेएन की वैकेंसी आने वाली है उसके अंदर आपकी अच्छी पोस्ट पे वैकेंसी आने वाली है। अब देखो यहाँ पे ये जो है आरएसएसएमबी बोर्ड के द्वारा 2022 के अंदर आपकी जो जेएन भर्ती थी उसके बारे में यहाँ पे बता रखा है कि उनका जो एग्ज़ाम हुआ था परीक्षा टाइम के बारे में। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं सार्वजनिक निर्माण विभाग, स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग और शासन विभाग से जो संबंधित यहाँ पे जो वैकेंसी आपकी थी कनिष्ठ अभियंता संयुक्त भर्ती, सीधी भर्ती, तो इसी से रिलेटेड अगर अपने देखें तो यहाँ पे ये जो वैकेंसी है आपकी 2022 के अंदर आई हुई थी। और इसके अंदर आप देख सकते हैं अलग अलग जो विभाग है जिसके अंदर तीनों डिपार्टमेंट के बारे में आपको दे रखा है। सार्वजनिक निर्माण डिपार्टमेंट जिसके अंदर आप देख सकते हैं गैर अनुसूचित के अंदर आपकी जो टोटल पोस्ट थी लगभग चार सौ।
समथिंग आपकी पोस्ट थी ना। और जो अनुसूचित क्षेत्र था उसमें आपकी टोटल पोस्ट कितनी थी, थर्टी सेवन के समथिंग आपकी टोटल यहाँ पे अनुसूचित क्षेत्र के अंदर पोस्ट थी। यानी टोटल अगर अपनी बात करें सार्वजनिक निर्माण विभाग के अंदर जो टोटल पोस्ट पिछली बार निकाली गई थी वो लगभग 500 पोस्ट थी आपकी। जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी जो डिपार्टमेंट है इसके अंदर जो आपकी देखो किस प्रकार से इन्होंने पोस्ट आपकी निकाली है, तो इसके अंदर जो टोटल आपकी पोस्ट थी वो कितनी थी। टोटल अगर अपने पदों की बात करें तो ये लगभग 400 समथिंग पोस्ट थी आपकी, जिसके अंदर आप देख सकते हैं जो गैर अनुसूचित क्षेत्र है उसके अंदर आपकी टो, टोटल पोस्ट जो है 300 प्लस समथिंग एंड यहाँ पे 12 पोस्ट जो है अनुसूचित क्षेत्र से संबंधित थी। जो थर्ड डिपार्टमेंट है वो कौन सा है आपका, स्वायत्त शासन विभाग है ना। तो यहाँ पे स्वायत्त शासन विभाग की अगर अपनी बात करते हैं तो यहाँ पे टोटल आपकी जो पोस्ट थी वो कितनी थी, लगभग आप देखो यहाँ पे 200 समथिंग पोस्ट थी जो गैर अनुसूचित क्षेत्र में थी। और अनुसूचित क्षेत्र की बात करें तो यहाँ पे लगभग दो पोस्ट थी, यानी टोटल आपकी जो पिछली बार वैकेंसी के अंदर जो टोटल पोस्ट थी वो आपकी यहाँ पे इन्होंने बता रखी है टोटल पोस्ट कितनी थी। तो कुल जो पोस्ट थी वो थी एक हज़ार बानवे पदों पे ये आपकी भर्ती थी, ठीक है। जिसके अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे गैर अनुसूचित क्षेत्र में एक हज़ार चालीस पदों पे ये वैकेंसी थी और बावन जो थी वो आपकी थी अनुसूचित क्षेत्र के अंदर। तो ये आपकी जो संयुक्त भर्ती थी वो दो हज़ार बाईस के अंदर आई थी। अब जो है दो हज़ार चौबीस के तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो इसकी क्वालिफिकेशंस या पात्रता जो रखी गई थी वो किस प्रकार से थी, और मैं इसकी पे मैट्रिक भी आपको बता दूंगी कितनी है क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पात्रता और शैक्षणिक योग्यता इसके अंदर रखी गई थी वो यहाँ पे आपकी जो ब्रांच थी, कौन कौन सी ब्रांच थी, सिविल जिसमें डिग्रीधारी या डिप्लोमाधारी के लिए, और बाकी यहाँ पे देखो कनिष्ठ अभियंता विद्युत डिग्रीधारी या डिप्लोमाधारी, और यहाँ पे लास्ट में है आपकी मैकेनिकल और जो इलेक्ट्रिकल ब्रांच है, सिविल ब्रांच ना। तो इस प्रकार से ये आपकी ब्रांच को इसमें शामिल किया गया था। कनिष्ठ अभियंता सिविल डिग्रीधारी पद हेतु तो यहाँ पे भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या मान्यता प्राप्त संस्था से सिविल इंजीनियरिंग में डिग्री या सरकार द्वारा समतुल्य घोषित अर्हता। बाकी तो संस्कृत अगर अपनी बात करें यहाँ पे राजस्थान संस्कृति का तो लगभग सभी स्टूडेंट को नॉलेज होता ही है। सेकंड देखो यहाँ पे कनिष्ठ अभियंता सिविल डिप्लोमाधारी पोस्ट के लिए यहाँ पे आपको जो है इस पोस्ट के लिए किसी मान्यता प्राप्त संस्था से सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा, इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग द्वारा मान्यता प्राप्त सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा और यहाँ पे परीक्षा छूट जाने के प्रयोजन के लिए, अध्ययनवर्ती परीक्षा छूट जाने के प्रयोजन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे क्या है, कनिष्ठ अभियंता जो इलेक्ट्रिकल ब्रांच वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए कनिष्ठ अभियंता डिग्रीधारी पद के लिए तो भारत में, तो यहाँ पे देखो भारत के विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या मान्यता प्राप्त संस्था से विद्युत यानी कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिग्री या सरकार के समतुल्य घोषित अर्हता। नेक्स्ट यहाँ पे डिप्लोमा कनिष्ठ अभियंता पोस्ट के लिए डिप्लोमाधारी जो है उनके लिए यानी कि इलेक्ट्रिकल किसी मान्यता प्राप्त संस्था से विद्युत यानी कि इलेक्ट्रिकल जो इंजीनियरिंग में डिप्लोमा इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग द्वारा मान्यता प्राप्त इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा या अध्ययनवर्ती परीक्षा छूट जाने के प्रयोजन के लिए। नेक्स्ट देखो यहाँ पे आपकी है मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए। कनिष्ठ अभियंता जो पोस्ट है उसके लिए मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल ब्रांच जो है भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी यूनिवर्सिटी से इलेक्ट्रिकल और यानी कि मैकेनिकल के अंदर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे आपके पास है कनिष्ठ अभियंता जो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल डिप्लोमा पोस्ट के लिए अपने देखिए तो यहाँ पे देखो कनिष्ठ अभियंता पद के लिए तो किसी मान्यता प्राप्त मान्यता प्राप्त संस्था से यांत्रिक यानी कि मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा या इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग द्वारा मान्यता प्राप्त है मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा। तो यहाँ पे स्पेशली यही चीज़ है कि आपके पास इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल मेन तो इन पोस्ट के लिए है। बाकी देखते हैं, हो सकता है इलेक्ट्रिकल पोस्ट के लिए इसमें वैकेंसी बहुत कम होती है इलेक्ट्रॉनिक्स पोस्ट के लिए अगर अपनी बात करें तो। बाकी ये तीन जो है आपकी ब्रांच है वो इन्होंने बता रखी है, मैकेनिकल, सिविल और इलेक्ट्रिकल पोस्ट। अपने इसके अंदर पे ग्रेड की बात करें तो राजस्थान सरकार द्वारा दिए सातवें वेतनमान के अनुसार कनिष्ठ अभियंता पद के लिए तो यहाँ पे पे लेवल जो है वो कितना है, पे लेवल जो है एट है, प्रारंभिक वेतनमान तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये है, ठीक है। यानी कि प्रारंभिक वेतनमान है ये, स्टार्टिंग में जो आपको पे दिया जाता है दो। तो जो भी स्टूडेंट इस वैकेंसी के लिए तैयारी करना चाहते हैं वो सभी स्टूडेंट अभी से इसकी तैयारी शुरू कर दें। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। साथ में ही फ्रेंड्स इस वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो वो आपको इस चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो आप इस चैनल से जुड़े रहना, बेल आइकन जो है उसको प्रेस कर लेना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जो है वो टाइम टू टाइम।